आज मैं आपके लेकर आयूं गुड मखाने की रेश्पी जो की टेस्टी होने के साथ सद्ध हेल्धी भी है इसको बनाना बहुत ही आसान है इसके लिए हमने 200 गण मखाने लिए हैं 200 गणी गुड लिए जब भी आप मखाने लो, मोटे मखाने लो एक चमब चम देशीगी कर डालेंगे और अपने मखानों को रोस्ट करेंगे अब हमारे मखाने बिल्कुल क्रिस्पी हो चुके हैं अब अपने मखानों को कडाई से निकाल लेंगे हमने जो 200 ग्राम गुर्ड लिया था अब उसके हम कटिंग कर लेंगी अब अपने हमने गुर्ड की कटिंग कर लिया है अब गुर्ड हमारा रेडी हो गया है अब एक चमा चमलों गी कर डालेंगे और कटावा गुर्ड डाल लेंगे अब इसे महल के हाथ से चलाते रेंगे ताकि नीचे न लग जाए गुर्ड कॉम तक तक चलाते रेंगे जब तक ये पीगलना जाए अब हमारा गुर्ड पिगल गया है अब एक बाउल में थंडा पानी ले लेंगे अब हमने थंडा पानी इसलिए लिया है ताकि हम चेक कर सके कि हमारा गुर्ड परिफेक्ट बना है के नहीं बना है अब हमने जो बाउल पानी का लिया था उसके अंदर हम एक दो ड्रॉप गुर्ड की डालेंगे और चेक करेंगे कि वह टॉफी की तरह तूट रहा है कि नहीं तूट रहा है अब इसके अंदर हम लोग आदा चमल बेकिंग सोडे का डालेंगे अब इसे अच्छे से चलाएंगे एब इसको मिक्स करने के बद इसके अंदर हम लोग मखाने डालेंगे अब गुर्ड और म खाने को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिन तक चलाते रहेंगे अब गुड़ और मखाने अच्छे से मिक्स हो गए हैं, आपको लग रहा होगा कि यह चुपक चुपक रग रहे हैं, बाद में बिल्कुल ठीक हो जाएगे, अब इसके अंदर एक चुटकी काली नमकी डालेंगे और एक चुटकी काली मिच्क डालेंगे, आदा चम्य सोंट का अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक से दो मिनट तक इसको भी हम चलाते रहेंगे, ताकि हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएगे, अब हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं, अब इसे हम निकालकर एक प्लेट में डाल देंगे, और जब यह ठंडे हो अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी है तो आप मुझे कमेंट करकर बताएं और मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और मुझे स्पोर्ट करें थैंक यू